पंजाब के लुधियाना से उत्तरप्रदेश के हरदोई जा रही सवारियों से भरी ओवरलोड बस ड्राइवर की लापरवाही की वजह से हादसे का शिकार हो गई बस में सवार सवारियों के अनुसार ओवर्टेक करते समय बस बुरी तरह से खेतों में पलट गई हादसे के बाद ड्राइवर और कंड़क्टर दोनों ही मौके से फरार हो गए बस में फंसी सवारियों भी बस का शीशा तोड़कर आसपास के लोगों की मदद से बाहर निकल पाई घटना की सूचना मिलते ही पुलिस भी मौके पर पहुंची लेकिन तब तक सभी घायलों को इलाज के लिए हॉस्पिटल में भरती करवा दिया गया था फिलहाल बस में सवार सभी लोगों को ग्रामिनों ने एक धर्मशाला में रखा हुआ है पुलिस मामले की जांच में जूट गई है पहले भी लापरवाही की वजह से कई बार इस तरह के सड़कात से सामने आ चुकी हैं जिसमें कई लोगों को अपनी जान गवानी पड़ी है लेकिन फिर भी वाहन चालक लगातार लापरवाही बरत रही है जैसे कि आपने पता है मेरे टोड फलाई ओर बन रहा हुदर सुगर मीलूस की तरफ से यहां से अपना ट्राफिक बहुत जादा चल लगी है तो मैं अभी डूटी से आ रहा था तो जब देखा मेरे से थोड़ी आगे थी पस यह तो ओर टेक के भी क्या उस साइड में कुछ ट्राफिक कार बगारा खड़ी थी उसको ओर टेक करने के चक्कर में खेत में जागे य हैं उसमें 30-40 सवारी के आसपास बता रहे हैं मोकव न तो कोई ड्राइवर है और ना ही कोई कि ट्राइवेट बसे जी और अभी सवारिया को देखते हैं दो सवारीयों को बतारहे हैं गायल हूए लिए उनको हमें चेक कर रहे हैं कलपना चावला हम जागे देखे हैं तो र एंबुलेंस पहुंच की थी और वो जाद सुके हैं सब्सक्राइब कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं अभी हमारे कोई नहीं